वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का पीसीएस और बीईओ की डे वाइज सीरीज में। डे वाइज सीरीज में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जियोग्राफी में मरुस्थल, डेजर्ट की आज हम बात करेंगे। और इससे पहले की क्लास में हमने बात करी थी पठार के बारे में, तो पठार को हमने पूरा पढ़ लिया था। पठार को पूरा पढ़ने के बाद आज हम आगे बढ़ेंगे और आज का टॉपिक रहेगा हमारा मरुस्थल, इसके अलावा भारत के समुद्र तट। तो इन टॉपिक्स की आज हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं, इनको आज हम जानेंगे। ठीक है, चलिए सबसे पहले तो ये देखें कि मरुस्थल होता क्या है, थोड़ा जूम कर लेता हूँ। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे मरुस्थल होता क्या है। तो देखो, ऐसे सभी इलाके जहां पर औसत वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से भी कम है, यानी साल में वहां 25 सेंटीमीटर भी पानी नहीं बरस रहा, ऐसी जगहों को हम कहते हैं मरुस्थल। मरुस्थल का जब हम नाम लेते हैं तो हमारे दिमाग में चीज़ आती है कि अरे रेत के बड़े बड़े टीले हैं, है ना, पानी की बहुत कमी है, सूखा ही है चारों ओर। बट ऐसा बिल्कुल सही नहीं है। मरुस्थल जो है वो हमेशा रेत के टीले नहीं होते हैं, मरुस्थल बहुत बार शीत भी होते हैं, या मरुस्थल मतलब गर्मी ऐसा नहीं है, शीत मरुस्थल भी होते हैं, है ना, जहाँ पर पानी की बूंद नहीं मिलेगी लेकिन ठंड बहुत ज़्यादा होगी। जैसे इसका बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे पास गोबी मरुस्थल। गोबी मरुस्थल एक शीत मरुस्थल है। या फिर इंडिया में ही अगर हम देखें तो लद्दाख, लद्दाख भी एक शीत मरुस्थल का उदाहरण है। तो बिल्कुल स्टीरियोटाइप हमें नहीं करना है कि मरुस्थल मतलब गर्म ही होगा, रेत के टीले उड़ रहे होंगे चारों ओर, हवा में गर्म गर्म हवा होगी, ऐसा नहीं है। मरुस्थल का मतलब है जहाँ पे बरसात 25 सेंटीमीटर से कम हो और वहाँ पर वनस्पतियों का अभाव हो, सीधी बात है। वनस्पति मतलब जो पेड़ पौधे हैं वो ना हो, ठीक है, तो हम उसे कहेंगे मरुस्थल, सीधी सी बात है। अब देखो, देश का 12% भौगोलिक क्षेत्र भारतीय शुष्क मरुस्थल के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। हम्म गर्म रेगिस्तान तथा 7 मिलियन हेक्टेयर जो है ठंडे रेगिस्तान के रूप में शामिल शामिल है। यानी 31.7 मिलियन हेक्टेयर तो गर्म के रेगिस्तान के रूप में है और 7 मिलियन हेक्टेयर जो है वो ठंडे रेगिस्तान के रूप में है। कहाँ कहाँ मिलेगा? तो राजस्थान है, गुजरात है, पंजाब है, हरियाणा है, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और जम्मू कश्मीर में ये मरुस्थल फैले हुए हैं। उन्नीस सौ बावन में मरु वनीकरण केंद्र की स्थापना जोधपुर में की गई, जिसका विस्तार उन्नीस सौ सत्तावन में मरु वनीकरण और मृदा संरक्षण केंद्र के रूप में हुआ। अंततः भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के अधीन इसे केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान के रूप में उन्नीस सौ उनहत्तर में उन, सॉरी उन्नीस सौ उनसठ में पूर्ण पूर्ण संस्थान का दर्जा दे दिया गया।
ठीक है, काजरी जोधपुर स्थित मुख्यालय में छह संभाग हैं। इसके चार क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र विभिन्न कृषि जलवायु स्थितियों में स्थानांतरित समस्यानुगत अनुसंधान हेतु स्थित हैं। ठीक है, आपको बस इतना ध्यान रखना है कि मरु वनीकरण तथा मृदा संरक्षण केंद्र कहाँ पर है, जोधपुर में है, सीधी सी बात है। ठीक है ना, हाँ, ज़्यादा दिमाग लगाने की इसमें फालतू की ज़रूरत नहीं है। विशाल भारतीय मरुस्थल अरावली पहाड़ियों से उत्तर पूर्व में स्थित है। यहाँ पर वार्षिक वर्षा डेढ़ सौ सेंटीमीटर से कम होती है और परिणाम स्वरूप यह एक शुष्क और वनस्पति रहित क्षेत्र है। ढाल के आधार पर मरुस्थल को दो भागों में बांटा जाता है, सिंध की ओर ढाल वाला उत्तरी भाग तथा कच्छ के रन की ओर ढाल वाला दक्षिणी भाग। मरुस्थल के दक्षिणी भाग में बहने वाली लूनी नदी महत्वपूर्ण है। लूनी नदी जो है मरुस्थल से होकर बहती है और मरुस्थल में ही खत्म हो जाती है, ध्यान रखना। भारत के उत्तर तथा पश्चिमोत्तर भाग में मरुस्थल का विस्तार है। मरुस्थल क्षेत्र को दो भागों, उष्ण यानी राजस्थान के थार का इलाका और कच्छ का रन, और शीत लद्दाख व हिमाचल में स्पीति घाटी में विभाजित किया जा सकता है। जो मैंने अभी आपको बताया ना कि मरुस्थल का मतलब ऐसा नहीं कि हमेशा गर्म ही होगा, मरुस्थल ठंडे भी होते हैं, और ये एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था। ठीक है, आगे देखो, भारत का मरुस्थलीय क्षेत्रों में उष्ण व शुष्क जलवायु की दशा पाई जाती है। लद्दाख एक वृष्टि छाया प्रदेश है। वृष्टि छाया प्रदेश क्या होता है, इसे इंग्लिश में बोलते हैं रेन शेडो एरिया। ठीक है, rain shadow, rain shadow area. Rain shadow area एक ऐसा इलाका होता है जहां पर पानी बरसता नहीं है। कैसे बनेगा तो थोड़ा सा चलो आपको समझाने का प्रयास करता हूं। देखो, मान लो ये कोई पहाड़ है, अब मान लो मानसूनी हवाएं इस तरफ से आ रही हैं, तो जब इस तरफ से आएंगी ना तो मानसूनी हवाएं जितना भी अपने साथ नमी लेकर के आएंगी, पानी लेकर के आएंगी, वो इस पहाड़ से टकराने के कारण सारा का सारा पानी यहीं बरसा देंगी इस, इस इलाके में। यहाँ तक वो कभी पहुँचेंगी नहीं, और यहाँ पर पहुँचेंगी नहीं तो ये इलाका हो जाएगा बिल्कुल सूखा, यहाँ पर पानी बरसेगा ही नहीं। ऐसे ही इलाके को हम नाम देते हैं रेन शैडो एरिया, वृष्टि छाया प्रदेश। ठीक है ना, हाँ, और लद्दाख एक वृष्टि छाया प्रदेश है। अतः स्पष्ट है कि इन क्षेत्रों में लगभग प्रत्येक वर्ष सूखे की स्थिति बनी रहती है। आगे देखो, भूकंप भी मरुस्थलीय क्षेत्रों में आने वाली प्रमुख समस्या है। वर्ष 2001 में कच्छ के रण में आए भूकंप से राजस्थान के बाड़मेर व जैसलमेर जैसे इलाके प्रभावित हुए। लेह व स्पीति घाटी भी भूकंप जोन चार में अवस्थित है। कच्छ के रण को सफेद मरुस्थल कहा जाता है। सफेद मरुस्थल इसलिए कहते हैं क्योंकि नमक की परत यहाँ पर जमा हो जाती है तो वो वाइट वाइट आप दिखाई देता है। ठीक है, आगे देखो, थार का मरुस्थल, थार नाम थुल से लिया गया है, थुल, ठीक है, जो कि इस क्षेत्र में रेत की लकीरों के लिए प्रयुक्त होने वाला एक सामान्य शब्द है। यह उत्तरी पश्चिमी भारत के राजस्थान राज्य में तथा पूर्वी पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांत में विस्तारित है। थार रेगिस्तान एक शुष्क क्षेत्र है जो दो लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ध्यान रखना, और भारत और पाकिस्तान सीमा के साथ प्राकृतिक सीमा बनाता है। थार के मरुस्थल का अधिकांश भाग राजस्थान स्थित है, परंतु कुछ भाग पंजाब, हरियाणा और गुजरात में भी फैला हुआ है। थार के मरुस्थल की बात कर रहे हैं। एक मरुस्थल और भी है छोटा सा, जिसका नाम है थेरी मरुस्थल। थेरी मरुस्थल में बस इतना ध्यान रखना है कि ये कहाँ पर है, ये तमिलनाडु में है, बात खत्म। बस इतनी ही आपको नॉलेज है तो आप लाखों लोगों से ज़्यादा होशियार हो, ठीक है, ध्यान रखना तमिलनाडु में है। इसमें लाल रेत के टीले हैं और यह थूथुकुडी जिले तक ही सीमित है। लाल रेत के टीलों को तमिल भाषा में थेरी कहा जाता है, इसीलिए इसका नाम है थेरी मरुस्थल। बस इतना ही ध्यान रखो, बाकी कोई आवश्यकता नहीं है कुछ और याद रखने की, इतना बस याद रखो। थेरी मरुस्थल कहाँ पर है भाई, तो थेरी मरुस्थल आपको मिलेगा तमिलनाडु में, ठीक है। आगे देखो, चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे और अगला हमारा जो टॉपिक है वो है भारत के समुद्री तटीय राज्य। समुद्र तटीय राज्य का मतलब ये हुआ कि भारत के कितने राज्यों के पास समुद्री सीमा है। तो अब हम देखेंगे कि भारत के कुल कितने राज्यों के पास समुद्री सीमा है। ये रही लिस्ट, जूम कर देता हूं जिससे आपको बेहतर ढंग से दिखाई दे, ठीक है। पहले कुछ बेसिक जानकारी आप ले लो। देखो, अगर भारत की समुद्री सीमाओं की बात की जाए तो भारत में जो समुद्री सीमा है वो इस तरीके से बैठी हुई है। नौ तो हैं हमारे राज्य और चार हैं केंद्र शासित प्रदेश यानी यूटी। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो हमारे पास नौ पूर्ण राज्य हैं और चार यूटी हैं, तो टोटल कितने स्टेट हो जाते हैं जिनके पास समुद्री सीमा है, वो है तेरह। ये डेटा आपको अलग अलग याद रखना है क्योंकि दोनों ही पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो भारत में कुल कितने राज्यों में समुद्री सीमा है, तेरह, जिनमें से नौ क्या है, नौ है आपके टोटल स्टेट, ठीक है, पूर्ण राज्य, और चार है यूनियन टेरिटरी। तो टोटल कितने हैं, तेरह। ये बात आप ध्यान रखना। इनमें भी ये लिस्ट है, इसे आप देखो। पहला स्टेट है हमारे पास अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार की जो समुद्री सीमा है उसकी लंबाई है उन्नीस सौ बारह किलोमीटर, ठीक है। फिर आता है गुजरात बारह सौ चौदह, फिर आंध्र प्रदेश नौ सौ तिहत्तर, फिर तमिलनाडु नौ सौ छः, महाराष्ट्र छः सौ बावन, फिर है केरल पाँच सौ उनहत्तर, उड़ीसा चार सौ छिहत्तर, कर्नाटक दो सौ अस्सी, पश्चिम बंगाल एक सौ सत्तावन, लक्षद्वीप एक सौ बत्तीस, गोवा एक सौ एक, पुडुचेरी पुडुचेरी 31, दमन दीव 27। अब इनमें देखो आपको याद क्या रखना है, पहला पहला याद रखना है भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य, और 99% केसेस में ऑप्शन में आपको गुजरात मिलेगा और गुजरात वाला ही सही मानता है। पेपर में सवाल आया भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य, ऑप्शन लगा देना गुजरात सही जाएगा। अंडमान निकोबार ऑप्शन में नहीं होता है, नॉर्मल बात है ये, ठीक है। लेकिन अगर ऑप्शन में सवाल है, मतलब सॉरी, अगर सवाल में ऑप्शन है कि बताइए भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश, इस तरीके से अगर पूछ रहा है, स्लैश लगा के उसने यूनियन टेरिटरी को भी जोड़ दिया है, तब आपका जवाब अंडमान निकोबार होगा, क्योंकि वैसे तो लंबाई इसकी ज़्यादा है। लेकिन अगर केवल ये पूछ रहा है कि भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य बताओ, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, तब इसका जवाब हर स्थिति में गुजरात ही होगा, ठीक है। हाँ, ये हो गया सबसे लंबा। सबसे छोटा भी देख लो, सबसे छोटे की बात करेंगे, अगर सबसे छोटा पूछता है तो फिर आप गोवा बताओगे, ठीक है। हाँ, पूर्ण राज्यों में सबसे छोटी जो बाउंड्री है, ठीक है, जो समुद्री सीमा है वो गोवा की है। और अगर यूनियन टेरिटरीज में जाओगे तो फिर आ जाएगा ये दमन दीव, ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर नॉर्मल पूछ रहा है सबसे छोटी समुद्री सीमा किस राज्य की है, तो आपको नॉर्मल आंसर गोवा देना है। या अगर यूनियन टेरिटरीज को भी इसमें जोड़ता है तो फिर आप आंसर करोगे इसका दमन और दीव। और टोटल अगर आप इसकी बाउंड्री जोड़ लो कितनी है, तो टोटल इसकी बाउंड्री है 7516 किलोमीटर, ध्यान रखना। भारत की कुल समुद्री सीमा की लंबाई कितनी है, 7516, ठीक है। यहाँ पर ये मैप दिया हुआ है, इस मैप को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस मैप को आप देख लो कहाँ क्या है, ये देख लो कौन कौन से हैं यहाँ पे। सबसे पहले ये हो गया गुजरात, ठीक है, गुजरात, गुजरात के नीचे फिर यहाँ पे मिलेगा दमन दीव, और नीचे आओगे तो महाराष्ट्र, फिर गोवा, फिर कर्नाटक, फिर केरल, फिर तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश, ठीक है, फिर ओडिशा, फिर पश्चिम बंगाल, और यहाँ पर आपको मिलेगा लक्षद्वीप, और ये मिलेगा आपको अंडमान और निकोबार, और यहाँ पर मिलेगा पुडुचेरी, ठीक है। बाकी इसको भी एक बार देख लो यार, ये इंपॉर्टेंट है। देखो भाई यहाँ पर ये आपको देखना है, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ये देखो, ये है रन ऑफ कच्छ, ये है कच्छ, नीचे मिलेगा काठियावाड़, ये है गल्फ ऑफ कच्छ, ध्यान रखना ये पूरा इलाका गल्फ ऑफ कच्छ है। और ये है कोंकण तट, ये पूरा का पूरा ये है कोंकण, ठीक है। हाँ, ये है आपको मिलेगा, ये है मालाबार। मालाबार कोस्ट कहाँ पर मिलेगा? मालाबार कोस्ट मिलेगा आपको केरला में, ध्यान रखना। फिर है कोरोमंडल, कोरोमंडल मिलेगा तमिलनाडु में, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर ऊपर की तरफ जाओगे तो आंध्रा कोस्ट है, ठीक है। इससे ऊपर आपको मिलेगा Pulicat lake, Pulicat lake important है। यहाँ पर मिलेगी चिल्का, और फिर बंगाल में मिलेगा आपको उत्कल तट, इनको ध्यान रखना। आगे देखो, भारत की तटरेखा पूर्व से बंगाल की खाड़ी, दक्षिण में हिंद महासागर और पश्चिम में अरब सागर सहित मुख्य भूमि और द्वीपों से घिरी है। सही बात है।
आगे देखो, भारत में गुजरात राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है और सबसे छोटी गोवा की है, हमने देख लिया। अंतःस्थल के सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली सीधी रेखा आधार रेखा कहलाती है। आधार रेखा क्या होती है, मैं आपको चलिए ये थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूँ। आधार रेखा क्या है। देखो, अब भारत का जो समुद्री क्षेत्र है या जो समुद्री तट है वो बिल्कुल सीधा तो है नहीं, है ना। अब मान लो कहीं आगे निकला है, कहीं पर इस तरीके से है, इस तरीके से होता है। तो हमने क्या किया है, हमने इस टेढ़ी मेढ़ी तट रेखा को बिल्कुल सीधा कर लिया है और इस सीधी रेखा को हम नाम देते हैं, जो हमने डॉटेड लाइन यहाँ बनाई है, इस डॉटेड लाइन को हम नाम देते हैं आधार रेखा। पेपर पूछा जाता है आधार रेखा क्या है, तो आपको बताना है टेढ़े मेढ़ी समुद्री रेखा को, टेढ़ी मेढ़ी समुद्री रेखा को मिलाते हुए खींचे जाने वाली सीधी रेखा, ये कहलाती है आधार रेखा। ध्यान रखनी है आपको ये बात। अब देखो, किसी भी देश की प्रादेशिक जल क्षेत्र को क्षेत्रीय सागर कहा जाता है। अभी मैं एक फोटो दिखाऊंगा, उससे समझाऊंगा आपको। क्षेत्रीय सागर की दूरी आधार रेखा से सागर की ओर मापी जाती है, जो सामान्यतः 12 नॉटिकल मील तक होती है। समुद्री मील को इंग्लिश में नॉटिकल मील बोलते हैं। इस क्षेत्र के उपयोग का भारत को संपूर्ण अधिकार प्राप्त है। समीपस्थ मंडल का विस्तार आधार रेखा से 24 नॉटिकल माइल तक होता है। अभी ये मैं सब आपको समझाऊंगा, टेंशन मत लो, अभी केवल पढ़ो इसे। इस क्षेत्र में भारत को सीमा शुल्क वसूली और वित्तीय अधिकार प्राप्त है। किसी भी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र आधार रेखा से 200 नॉटिकल मील तक होता है। इस क्षेत्र में भारत को वैज्ञानिक अनुसंधान की छूट मिली हुई है और भारत का औसत समुद्री तट मुंबई हाई तट से मापा जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको समझाता हूँ कि ऊपर वाले जो पॉइंट हमने देखे हैं कि 12 नॉटिकल माइल, 24 नॉटिकल माइल, ये क्या है। हाँ जी, अब यहाँ से आप देखिए, इस डायग्राम से आपको समझ में आएगा। ये जो आप टेढ़ी मेढ़ी देख रहे हैं ये है तटरेखा, और हमने क्या किया, तटरेखा को मिलाते हुए एक सीधी रेखा खींच दी, ये वाली। ये ये रेखा क्या है, ये है आधार रेखा, ध्यान रखना। अब आधार रेखा से पीछे की तरफ जो जल है, अब जैसे ये यहाँ, यहाँ पर गड्ढा है, अब इसमें पानी भरेगा, तो इसमें जो पानी भरेगा इसे कहा जाएगा आंतरिक जल, ठीक है, ध्यान रखना। यहाँ पर भी भरेगा, यहाँ पर भी भरेगा, भरेगा नहीं भरेगा, देखो इस, इस जैसे अगर मैं जूम करूँ तो अब इस वाले इलाके में पानी भर जाएगा समुद्र का, तो ये आंतरिक जल है। यहाँ पर भी भर जाएगा तो ये भी आंतरिक जल है, ठीक है। और देखो अब यहाँ से जो है चीज़ें हमें समझनी है। सबसे पहले है क्षेत्रीय सागर, ये वाला, ये जो आप देख रहे हैं, ये वाला जो इलाका है, इस इलाके को कहा जाता है क्षेत्रीय सागर। ठीक है, प्रादेशिक जल क्षेत्र का जो इलाका होता है इसे क्षेत्रीय सागर कहा जाता है। और ये इलाका कितना होगा? ये इलाका होगा 12 नॉटिकल माइल। आधार रेखा से आगे 12 नॉटिकल माइल तक का ये जो इलाका है, इस इलाके को हम कहते हैं क्षेत्रीय सागर। ठीक है, हाँ ठीक। इसके भी अच्छा, इसकी अगर हम बात करें तो इस क्षेत्र में भारत को संपूर्ण अधिकार प्राप्त होते हैं और भारत जो यहाँ करना चाहे वो कर सकता है। और आगे बढ़ेंगे तो इस आधार रेखा से आगे 24 नॉटिकल माइल तक ये वाला जो इलाका है, ये वाला, इस इलाके को हम कहते हैं समीपस्थ मंडल। इसका जो एरिया होता है ये होता है 24 नॉटिकल माइल, 24 समुद्री मील तक। ये वाला जो इलाका बन रहा है, ये वाला, ये ये वाला यहाँ तक, इस इलाके में भारत को सीमा शुल्क और वित्तीय अधिकार प्राप्त होते हैं। अगर कोई जहाज इस इलाके से होकर के गुजरेगा तो भारत को उससे टैक्स लेने का अधिकार है। और साथियों इस इलाके से, ठीक है, हाँ, आधार रेखा से आप और आगे बढ़ जाइए और कहाँ तक चले जाइए, आधार रेखा से और आगे बढ़ जाइए, कितना, 200 नॉटिकल माइल तक। तो इसको हम कहते हैं साथियों एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, हिंदी में अनन्य आर्थिक क्षेत्र, ये जो लिखा हुआ है। ठीक है, हाँ, यहाँ पर भारत को वैज्ञानिक अनुसंधान करने की छूट प्राप्त है। तो ये जो है आपको ध्यान रखने हैं, ये सारी चीज़ें, ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में अक्सर करके पूछी जाती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है भाई, तो ये जो है सारा का सारा हमने पढ़ लिया। ये भी, ये पॉइंट ध्यान रखना। अब तक मुझे, मैंने शायद कहीं पढ़ा था शायद कि वह चेन्नई है, बट वो गलत है। इसको जो है आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। जो भी हमारे पुराने स्टूडेंट हैं वो हो सकता है इस बात पे कमेंट करें कि सर आपने तो बताया था चेन्नई है, हाँ हो सकता है भाई, मैंने भी कहीं पढ़ रखा था, हो सकता है मैं, मैंने गलत पढ़ लिया हो, बट मुंबई है, ध्यान रखना। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक साक्ष्यों में हिंद महासागर को रत्नाकर के नाम से संबोधित किया गया है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तटीय अपरदन से समुद्री लहरों, ज्वार भाटा, धाराओं, सुनामी लहरों तथा मानवीय क्रियाकलापों की प्रमुख भूमिका होती है। इनमें से सबसे ज़्यादा अपरदन लहरों द्वारा होता है। अपरदन का मतलब है घिसावट। समुद्र के किनारे जो टूट फूट होती है चट्टानों में, उसका प्रमुख कारण लहरें होती हैं, ध्यान रखना।
भारत का पश्चिमी तट पश्चिमी घाट तथा अरब सागर के बीच एक संकीर्ण मैदान है। इस मैदान को तीन हिस्सों में विभाजित किया जाता है। उत्तरी भाग को कोंकण तट कहते हैं, मुंबई और गोवा में। मध्य भाग को कर्नाटक तट कहते हैं, ऑब्वियस बात है कर्नाटका में। और दक्षिण भाग को मालाबार तट कहा जाता है केरल में। ठीक है। पूर्वी तटीय मैदान महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों के डेल्टाओं द्वारा निर्मित होने के कारण बहुत उपजाऊ है पूर्वी मैदान। इसमें महानदी तथा गोदावरी नदियों के बीच के मैदान को उत्तरी सरकार तट कहा जाता है, ये बात ध्यान रखना। कोरोमंडल तट का विस्तार भारत के दक्षिण प्रायद्वीपीय दक्षिण प्रायद्वीप के दक्षिण पूर्व में आंध्र प्रदेश के फॉल्स डीबी बिंदु, ठीक है, ये ध्यान रखना, से तमिलनाडु के केप कमोरिन तक है। ये बात पेपर में सीधे सीधे पूछी गई है, ये बात ध्यान रखना भाई, बिल्कुल इसे रट्टा मान लो। कोरोमंडल तट का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? आंध्र प्रदेश के फॉल्स डीबी से तमिलनाडु के केप कमोरिन यानी कन्याकुमारी तक। पेपर में आया हुआ प्रश्न है। भारत की पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह देख लो कौन कौन से हैं। मुंबई में मुंबई बंदरगाह है महाराष्ट्र, कांडला गुजरात, मरमुगांव गोवा, जवाहरलाल नेहरू महाराष्ट्र, जंजीरा महाराष्ट्र में, उडुपी कर्नाटका में मिलेगा, ये भी बंदरगाह है, कोचीन केरल में मिलेगा और न्यू मैंगलोर कर्नाटक में मिलेगा, ध्यान रखना। भारत के पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह देख लीजिए। विशाखापत्तनम कहाँ मिलेगा? आंध्र प्रदेश में, हल्दिया मिलेगा पश्चिम बंगाल में, पारादीप मिलेगा ओडिशा में, एन्नौर मिलेगा तमिलनाडु में और न्यू तूतीकोरिन भी मिलेगा आपको तमिलनाडु में। तमिलनाडु तट पर स्थित तरंगमबाड़ी डेनमार्क से संबद्धता के लिए विख्यात है। न्यू जेरूशलम चर्च, जिब्रेन चर्च आदि यहाँ की प्रमुख इमारतें हैं जो डेनमार्क वासियों ने बनाई थी। डेनमार्क निवासी यहाँ 1620 में आए थे और 1845 तक डेनमार्क ने यह बस्ती अंग्रेजों को बेच दी। यहाँ पर जो है कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें भी हैं, ये कुछ जगह हैं जो पेपर में अक्सर करके पूछी गई हैं, इनको आप और देखो। जैसे जंजीरा कहाँ मिलेगा? ये आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। सिंधुदुर्ग कहाँ मिलेगा? महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में। कन्नूर कहाँ मिलेगा? केरल के कन्नूर में। उडुपी कहाँ मिलेगा? कर्नाटक के उडुपी में। औरेविले कहाँ मिलेगा? तमिलनाडु और पुडुचेरी की सीमा पर कोरोमंडल के तट पर। और नागरकोइल कहाँ मिलेगा? ये तमिलनाडु राज्य में कन्याकुमारी जिले में मिलने वाली जगह है। ये सब पेपर में पूछे गए हैं, ध्यान रखिएगा।
इसके साथ ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम लगाएंगे इस टॉपिक से आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ठीक है, तो चलिए जल्दी से इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते हैं जिससे ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाए और अगर पेपर में इस टॉपिक से कोई सवाल आए तो हमारा गलत ना हो। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए, भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार कितना है? प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार तट से तीन समुद्री मील तक, तट से छः समुद्री मील तक, तट से बारह समुद्री मील तक या तट से चौबीस समुद्री मील तक। तो अभी जस्ट मैंने आपको समझाया था, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, तट से बारह समुद्री मील तक, ध्यान रखना। ठीक है, हम्म। भारत के समुद्र तट की कुल लंबाई, तो अभी मैंने आपको डेटा दिया था, करेक्ट आंसर है इसका पिचहत्तर सौ सोलह, इसका सही जवाब है। लेकिन पिचहत्तर सौ दिया हुआ है, कोई बात नहीं, काम चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। भारत की तटरेखा की लंबाई, फिर से वही क्वेश्चन है। अब इसमें तो देखिए सारे के सारे सवाल, मतलब सारे के सारे जवाब गलत हैं, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। बिहार पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है, लेकिन सवाल गलत है क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो टोटल लंबाई है वो है पिचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे लंबा है? तो हम लोग बहुत अच्छे से इसका आंसर जानते हैं, इसका आंसर है ऑप्शन सी, गुजरात। ठीक है, हाँ, हम लोग जानते हैं कि गुजरात का जो समुद्री तट है सबसे लंबा है, जिसकी लंबाई है बारह सौ चौदह किलोमीटर, है ना। हम्म। हालांकि इससे भी लंबा है एक, वो है अंडमान निकोबार, जिसकी लंबाई उन्नीस सौ बारह, लेकिन वो, वो जो है वो एक पूर्ण राज्य नहीं है। देखो कितनी बार आया हुआ प्रश्न है, आप ये देखो, एमपी पीसीएस में आया है, उत्तराखंड पीसीएस में आया है, उत्तराखंड पीसीएस में, आर ओ आर ओ में और यूपी पीसीएस में। मतलब मैंने बोला था ना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और लगाइए थोड़े से इसमें, चलिए, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो देखो फिर से वही क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D. भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हुए हैं? तो ये मैंने आपको स्पेशली बताया था। देखो अगर पूर्ण राज्यों की बात होगी तो पूर्ण राज्यों की संख्या है नौ, जो सीमा बनाते हैं किसके साथ? जो सीमा बनाते हैं समुद्र के साथ। और अगर आप यूटीज को जोड़ लो यानी केंद्र शासित प्रदेशों को जोड़ लो तो इनकी संख्या है चार। और अगर यहाँ पर कुल पूछ ले तो नौ, नौ चार तेरह, तो इसका सही जवाब क्या होगा? तेरह। ठीक है, कई बार आया हुआ प्रश्न है, आप देख लो, आईएएस में भी आया है, आर ओ आर ओ में भी आया है, ठीक है, कई बार।
इस क्वेश्चन को हमने देखा था, नहीं देखा था? प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर किसका सूचक है भाई? तो मैंने अभी जस्ट आपको बताया रत्नाकर सूचक है किसका, हिंद महासागर का, ध्यान रखना। आइए इसमें पूछा गया प्रश्न है, सर्वाधिक तटीय अपरदन किसकी वजह से होता है? इस लाइन को हमने प्रॉपर अभी मैंने बताया था और मैंने आपको समझाया था कि सागरों के किनारे जो सर्वाधिक टूट-फूट होती है वो लहरों की वजह से होती है। ठीक है, मानवीय क्रिया मतलब होती तो देखिए लहरों से भी है, धाराओं से भी है, सुनामी से भी होती है, ज्वार भाटा से भी होती है, मानवीय क्रियाओं से भी होती है। बट हमें एक चुनना है और सर्वाधिक चुनना है तो सर्वाधिक तो लहरों से ही होगा, क्योंकि लहरें जब समुद्र से टकराती, जब लहरें जब तट से जब टकराती हैं तो उसमें टूट-फूट का काम करती हैं। आगे इस प्रश्न को देखिए, एक तरफ देखिए दिए हुए हैं सागर पुलिन और एक तरफ दी हुई है लोकेशन कहाँ पर है, दीघा, गोपालपुर, कलंगुट और मरीना, ये आपको बताना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, दीघा नाम का सागर पुलिन आपको मिलेगा वेस्ट बंगाल में, इंपॉर्टेंट है। गोपालपुर नामक सागर पुलिन आपको मिलेगा ओडिशा में, ये एक समुद्री तट है। कलंगुट आपको मिलेगा साथियों गोवा में और मरीना मिलेगा आपको मरीना बीच तमिलनाडु में, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, याद रखना है इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये देखो, इनको याद कर लो आप लोग, इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ सकता है बीओ में। अब तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट को किस नाम से जाना जाता है भैया? तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का जो तट है इसका जो संयुक्त नाम है वो है कोरोमंडल, ध्यान रखना। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी। कोरोमंडल वर्ड आपको कई बार देखने को मिलेगा, जब हम मानसून पढ़ेंगे वहाँ पर भी आएगा कि बताइए भारत में वह कौन सी जगह है जहाँ पर सर्दियों में भी बारिश होती है और गर्मियों में तो होती है, या साल में सर्वाधिक बारिश कहाँ होती है, तो आंसर होगा कोरोमंडल। ठीक है, चलिए एक और देखते हैं, कुछ और सवाल देखते हैं यहाँ पर। तमिलनाडु का समुद्र तट क्या कहलाता है भैया? तो तमिलनाडु का समुद्र तट कहलाता है कोरोमंडल। मालाबार कहाँ का है? केरल का। ठीक है, कोंकण है गोवा का। और आप लोग कमेंट करके बताइए उत्तरी सरकार तट कहाँ का है। आसान है, आप लोग कर लोगे। खैर ये देखो, इन इन तटों में से कौन सा कृष्णा डेल्टा और केप कमोरिन के बीच में स्थित है? तो ये मैंने आपको बताया था, नहीं बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि ये पेपर में पूछा गया प्रश्न है। तो डीबी पॉइंट से लेकर के केप कमोरिन तक जो क्षेत्र है वो है कोरोमंडल का। केप कमोरिन के नाम से किसको जाना जाता है? तो केप कमोरिन कुछ और नहीं है, केप कमोरिन है कन्याकुमारी, ध्यान रखना। उत्तराखंड में पूछा गया प्रश्न है। भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को किस नाम से जानते हैं?
तो भारत का जो पश्चिमी तटीय मैदान है उसका जो उत्तरी हिस्सा है उसको हम कहते हैं कोंकण, ठीक है। जो मध्यवर्ती हिस्सा है उसे कहते हैं कर्नाटक, और जो दक्षिणी हिस्सा है उसे कहते हैं मालाबार। ये सब हमने पढ़ा है पेपर में, ठीक है, पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है। इसी के साथ ये टॉपिक हुआ हमारा कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ कि मैदानों से या समुद्र तट से अब अगर कोई भी पीसीएस या आरओ आरओ या बीओ में सवाल आएगा तो आपका गलत नहीं होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारी फैमिली से जुड़िए। यहाँ पर आपको पर डे बीईओ, पीसीएस और आरओ आरओ के लिए बेहतरीन स्टडी मटेरियल दिया जा रहा है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।